नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल positive approach में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम Learning disabiities यानी अधिगम संबंधी कठिनाइयों के बारे में जानेंगे। यहाँ से जो है एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट और बिल्कुल शॉर्ट वीडियो होने वाली है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। जो हमारी सबसे पहली डिसेबिलिटी है, सबसे पहली जो पठन संबंधी समस्या है वो है dyslexya. ठीक है, dyslexya को हिंदी में कहा जाता है पठन संबंधी समस्या। इसके क्या जो है कॉज है, तो आप देख सकते हैं कि difficulty in reading of words and other symbol, कि जो कोई स्टूडेंट होता है क्लास में उसमें उसे डिफिकल्टी होती है वर्ड्स पढ़ने में और कोई अदर सिंबल को पढ़ने में। और ये जो है dyslexya जनरल, जनरल इंटेलिजेंस को जो है अफेक्ट नहीं करता। जैसे कई बार जो है बच्चा सौ को वाज पढ़ देता है, बी को डी पढ़ देता है। और उसके मुख्य और लक्षण जैसे अक्षरों को उल्टे ढंग से प्रस्तुत करके, जैसे अभी मैंने आपको बताया कि सौ को वॉज पढ़ लेता है, एक एक कर वो धीमी गति से पढ़ता है, दृष्टि वो स्मृति कठिन संबंधी कठिनाई उसको होती है, पढ़ते समय किसी शब्द या पूरी पंक्ति को ही वो बच्चा छोड़ देता है। तो ऐसे बच्चे को जो है पठन संबंधी समस्या होती है, कौन सी, dyslexya. और कई बार वाक्यों में आए शब्दों को जो है आगे पीछे करके पढ़ता है, तो यह कौन सी समस्या है, यह है dyslexya. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। जो दूसरी समस्या है वो है डिसग्राफिया। कौन सी है, डिसग्राफिया। डिसग्राफिया में क्या आता है, राइटिंग डिसऑर्डर कहते हैं। राइटिंग डिसऑर्डर जिसमें पुअर हैंडराइटिंग आ गई और trouble to putting thoughts on paper, जो वो सोचता है उसे दिक्कत होती है उसे पेपर के ऊपर या कॉपी के ऊपर लिखने में। और उसके और मुख्य लक्षण क्या है, लेखक संबंधी कार्यों में कठिनाई उसको होती है, शब्दों वाक्यों के बीच अंतराल अनियमित होता है, कलम पकड़ने का ढंग ठीक नहीं होता, अक्षरों का आकार समझने में भी उसे कठिनाई होती है और वाक्य छोड़कर या पुनरावृत्ति जो है वे करते हैं। तो इस डिसऑर्डर को क्या कहते हैं, डिसग्राफिया कहते हैं। हमारा नेक्स्ट जो डिसऑर्डर है वो है डिसकैलकुलिया। कैलकुलिया जैसे इसका नाम है कैलकुलिया, तो कैलकुलिया से आप समझ जाएंगे कि ये जो प्रॉब्लम है ये रिलेटेड है कैलकुलेशन से। इन्हें डिफिकल्टी होती है अर्थमेटिक प्रॉब्लम में, जैसे कोई गणित का कार्य करने में से कठिनाई होती है, ठीक है, संख्याओं को पहचानने में समस्या होती है, आकृति विभेदन करने में समस्या होती है, बड़ा छोटा परिधि यानी वॉल्यूम, क्षेत्रफल, सरकमफ्रेंस आदि को समझने में कठिनाई होती है। जब ये रुपए के पैसे के लेन देन करते हैं तो वहां पर इन्हें जो है कठिनाई आती है। समय, दूरी, गहराई से जुड़ी समस्या इनको होती है, इन्हें अच्छे से जो है मैथमेटिक्स की वो प्रॉब्लम समझ नहीं आती। तो जिस बच्चे में भी ये लक्षण पाए जाते हैं तो उसे कौन सी डिसऑर्डर होता है, वो होता है सर डिसकैलकुलिया। तो एग्जाम में अब जिस भी तरीके का क्वेश्चन पूछा जाए, डिसकैलकुलिया किससे संबंधित होता है, तो कैलकुलेशन से संबंधित होता है, अर्थमेटिक प्रॉब्लम से संबंधित होता है, और ये सभी जो क्या है इसके लक्षण हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। हमारी चौथी समस्या है, चौथा जो डिसऑर्डर है वो है डिस्फ्रेक्सिया। इसे कहते हैं गतिक कौशल संबंधी समस्या। इसमें जो है डेवलपमेंट डिसऑर्डर इसे कहा जाता है। किसी बच्चे का डेवलपमेंट जो है अच्छे से नहीं हो पाता, ठीक है, उसे जो है डिस्फ्रेक्सिया कहा जाता है। इसमें डिसेबिलिटी आती है टू यूज मोटर स्किल। बच्चे की जो मोटर स्किल होती है उसको यूज करने में उसे कठिनाई आती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल बैठना, चलना, जंपिंग, खेलना, कूदना यानी और कोई टास्क को परफॉर्म करना, इसमें जो है उस बच्चे को दिक्कत आती है, तो उसे कौन सा डिसऑर्डर होता है, गतिक कौशल संबंधी समस्या यानी डिस्फ्रेक्सिया जो है उस स्टूडेंट को होता है। एग्जाम में यहाँ से जरूर क्वेश्चन जो है पूछा जाता है, तो मान के चलिए बिल्कुल शॉर्ट वीडियो है और यहाँ से एक नंबर आपका बिल्कुल पक्का है, ठीक है। अब पांचवें नंबर की जो समस्या है, डिसऑर्डर है, वो है aphasia. Aphasia होता है भाषा संप्रेषण संबंधी समस्या, जैसा कि इसका नाम है लैंग्वेज डिसऑर्डर इसे कहा जाता है, और ये अफेक्ट करता है एबिलिटी टू कम्युनिकेट। बच्चे जो है आसानी से कम्युनिकेट नहीं कर पाते, उन्हें दिक्कत आती है कम्युनिकेशन में, तो aphasia किससे रिलेट होता है, लैंग्वेज डिसऑर्डर से। चलिए आगे चलिए, <clears throat> जो सिक्स्थ नंबर की जो हमारी समस्या डिसऑर्डर है वो है dysthemia. Dysthemia को हिंदी में कहा जाता है गंभीर तनाव की अवस्था। इसमें जो है बच्चा रिलेटेड टू डिप्रेशन है, बच्चा डिप्रेशन में रहता है, क्लास में वो बिल्कुल चुपचाप रहेगा, डिप्रेशन में रहेगा, लॉन्ग सैडनेस होगी, वो उदास रहने लगेगा। तो इस तरीके का अगर कोई बच्चा आपकी क्लास में है, ठीक है, तो वो किस डिसऑर्डर से प्रभावित है, तो वो है गंभीर तनाव की अवस्था यानी dysthemia डिसऑर्डर, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को शेयर करिए। जो हमारी सातवें जो डिसऑर्डर है वो है एडीएचडी। बहुत नाम आपने सुना होगा। एडीएचडी की फुल फॉर्म है attention deficit hyper activity disorder. Exam में कई बार इसकी फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है एडीएचडी की, attention deficit hyper activity disorder. Hindi में इसे कहा जाता है ध्यान अभाव अतिक्रियाशीलता विकृति, ठीक है। इसमें सामान्य भाषा में एडीएचडी कहते हैं और इस तरीके के बच्चों को आवेगों में नियंत्रण की समस्या होती है, इनका ध्यान जो है एक जगह पर केंद्रित नहीं हो पाता, ये क्लास में जो है अनुशासनहीनता करते हैं, ठीक है। कई बार जो है इन्हें बहुत गुस्सा आ जाता है, इनके मूड जो है वो स्विंग होते रहते हैं, तो उसे जो है एडीएचडी कहा जाता है, अटेंशन डेफिसिट हाइपरएक्टिव डिसऑर्डर, ठीक है। और यह जो अवस्था है प्राथमिक स्तर पर बच्चों तथा लड़कियों की अपेक्षा लड़कों में जो है यह अधिक पाया जाता है। आई होप आपको जो है वीडियो अच्छी लगी होगी। इसी तरह की और वीडियो के लिए बने रहिए मेरे चैनल positive approach के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।